हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार में। जैसा कि दोस्तों आपको पता चल ही चुका है कि जो रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट थी वो दी दे दी गई भर्ती बोर्ड के द्वारा। ठीक है, इसमें साफ साफ कहा गया है कि भाई उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो समर की भर्ती पर सीधी भर्ती लिखित परीक्षा 2022 के सहायक परिचालक तथा कर्मशाला कर्मचारी का परिणाम जारी करने की तैयारी के अंतिम चरण में है और इसे अगले सप्ताह जारी किया जाएगा। किसकी बात कर रहे हैं? काफ़ी लोग अभी कंफ्यूज कर रहे हैं लोगों को कि भाई रिजल्ट सबका आएगा लेकिन अधीन रहेगा। तो रिजल्ट भाई देखो सबका नहीं आने वाला, आएगा लेकिन तभी आएगा जो कल अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। कल जो हम लोग करेंगे अगर हो सकता है तो उसी वजह से आए। सहायक परिचालक तथा कर्मशाला कर्मचारी का देखिए अगले सप्ताह जारी किया गया। अगला देखिए क्या है कि माननीय उच्च न्यायालय में विचाराधीन होने के कारण प्रधान परिचालक या प्रधान परिचालक यांत्रिक, ठीक है, के पदों पर सीधी भर्ती परीक्षा के परिणाम माननीय उच्च न्यायालय के निर्णय के अधीन घोषित किए जाएंगे और इसकी अभी कोई तिथि नहीं है। ठीक है, जैसे कि इन्होंने बता दिया कि भाई परिचालक तथा कर्मशाला कर्मचारी के अंतिम चरण में है और इसे अगले सप्ताह जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन प्रधान परिचालक का अधीन है और इसकी कोई तिथि घोषित नहीं की गई है। और कल भाई हम लोगों को चलना है, इसी परिणाम के लिए इको गार्डन चलना है। उसके पहले चोरों की एक चोरी और मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पर और केस हुए हैं, ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि केस हमारा ऑलरेडी दो इलाहाबाद में और एक आपका लखनऊ में केस चल रहा था। फाइनली कुछ केस और, मतलब दो से तीन केस और निकल के आ रहे हैं जो दूसरे पक्ष की तरफ से किए गए हैं, जो इस भर्ती को फंसाना चाहते हैं, ठीक है, जो इस भर्ती में अपना हक मारना चाहते हैं, उनकी तरफ से दो तीन केस और किए गए हैं। उस उस एक केस की जानकारी है जो जो मैं आपको दे रहा हूँ। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पिटिशनर हैं उत्कर्ष पांडे, रिस्पोंडेंट है स्टेट ऑफ यूपी। आप यहाँ पे रिट नंबर ये देख सकते हैं, ठीक है। और इसमें आप देखोगे कि जो इसमें डेट लगी है वो बारह अगस्त लगी है। इसकी एक सुनवाई हो चुकी है शायद बाईस जुलाई को, और इसमें जो नेक्स्ट डेट लगी है बारह अगस्त लगी हुई है। इसमें आप देखोगे let the order be communicated to the director general of police Uttar Pradesh Lucknow, the chairman Uttar Pradesh police recruitment and promotion board UP Lucknow and the additional secretary recruitment Uttar Pradesh police recruitment. ठीक है, ये आपका केस हुआ है, ऑर्डर बाईस तारीख को हुआ है, क्योंकि ये केस कब हुआ था भाई, ये केस मैं आपको बता दे रहा हूँ। दूसरा आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ इसका। देखिए ये है केस का रिट नंबर आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे जो फाइलिंग डेट है इसकी पंद्रह जुलाई, पंद्रह जुलाई को ये केस फाइल किया गया था और इसमें रजिस्ट्रेशन सोलह जुलाई को हो गया था और इसमें जो फर्स्ट हियरिंग डेट है ये बाईस जुलाई को लगी थी, ठीक है। बाईस जुलाई को इसमें क्या लग गई थी भाई, हियरिंग लग गई थी, ये जो चोरी वाला केस है इसमें। और इसमें क्या है कि नेक्स्ट जो हियरिंग डेट है ये बारह अगस्त को लगी हुई है, सिंगल बेंच है अभी। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। उत्कर्ष पांडे हैं और state of UP and three others है, एडवोकेट सी एस सी है अभी। और कब की सी का नंबर होता है, जिस बैच के वकील रहते हैं वो यहाँ पे लिखा रहता है। तो ये और केस है, और भाई पता नहीं कितने केस हुए हैं, ये हम लोगों को नहीं पता, ठीक है। ये कल आने पे ही आपको पता चलेगा। कल आपको आना है भाई इको गार्डन, और जो लोग आज नहीं पहुँच पाए वो कल ज़रूर पहुँचें दोस्त। कल जो है आप अगर इको गार्डन पहुँचते हैं तो ही कुछ आप परिणाम की उम्मीद करिए हेड ऑपरेटर की। और ये और ये भी सारी चीज़ें हमको पता चल पाएंगी कि केस भाई और कितने केस हुए हैं, ताकि हम लोग उसमें अपना थोड़ा अपना पक्ष रखने के लिए अगर कुछ मजबूती से कर सकते हैं तो करें, नहीं तो भर्ती तो भाई गई गई हाथ से। साल अगर यार दो साल तीन साल बाद इसमें नौकरी मिलेगी तब तक बुढ़े हो जाओगे यार। कितने लोगों की एज तीस हो जाएगी, किसी की पैंतीस हो जाएगी, और फिर नौकरी का मज़ा ही कहाँ है भाई, तब तक तो शादी हो जाएगी दो साल तीन साल में। और कोर्ट कचहरी का मैटर है, इतनी जल्दी सुलटने वाला है नहीं। इसीलिए कल ज़्यादा से ज़्यादा लोग आइए और भर्ती बोर्ड पे हम लोग दबाव बनाएंगे। लखनऊ की इको गार्डन में आनंद भाई के साथ, आप आनंद भाई चैनल से नहीं जुड़े हैं जुड़िए, ग्रुप से नहीं जुड़े हैं जुड़िए, ठीक है। और जैसा कि कल उन्होंने कहा है भाई कि दो जो है अगस्त को सभी लोग लखनऊ इको गार्डन पहुंचिए और भर्ती बोर्ड पर दबाव बनाया जाएगा कि भाई अगर आपके पास कोई स्टे ऑर्डर नहीं है तो आपने स्टे ऑर्डर अगर कुछ नहीं है तो आपने रिजल्ट क्यों रोका अपने मन से? भाई रिजल्ट दीजिए आप, नियमावली और विज्ञापन के तहत प्रक्रिया करिए और उसके बाद जो निर्णय होगा उसके हिसाब से आप अपना जजमेंट बदलिएगा। यूपीएसआई दो हज़ार इक्कीस की जो है भर्ती ले लीजिए, भ्रष्टाचारों से लिप्त भर्ती थी तो उसमें तो बहुत जल्दी थी भाई, उसमें तो बहुत जल्दी तुमने करा दिया सारा कुछ, क्योंकि उसमें पैसा खाए थे, पैसा खाए थे, वो सारी चीज़ें जो है आपने उसको करा दी जल्दी जल्दी। कितने उसमें केस चल रहे थे, अभी तक केस चल रहे हैं, उसको तो फाइनल करके ज्वाइनिंग दे दिया कि उसमें पैसा चला था, भ्रष्टाचार था हुआ था। यहाँ पे भ्रष्टाचार थोड़ा कम है, पैसा नहीं है आप मिला है आपको, तो आप सोच रहे हो कि क्यों हम इसमें जल्दबाजी करें, लड़कों का भविष्य खराब करें। ढाई साल ऑलरेडी हो चुका है, ढाई साल और बिता दोगे, पाँच साल में लड़का क्या करेगा, आप खुद समझिए। तो भाई देखो, कहने से कुछ नहीं होगा, सभी लोग जो भी पहुँच सकते हैं, जो भी पहुँच सकते हैं कल ज़रूर पहुँचिए। हम लोग भर्ती बोर्ड पर दबाव बनाएंगे, भर्ती बोर्ड पर दबाव ये बनाएंगे भाई कि रिजल्ट जब कोई स्टे नहीं है, या तो आप हमें स्टे दिखा दीजिए, या तो आप जो है भाई रिजल्ट आप जारी करिए। भर्ती बोर्ड से हम लोग कहेंगे कि आप तो भाई रिजल्ट दिखा दीजिए, स्टे दिखा दीजिए हमको, या तो फिर आप रिजल्ट जारी करिए। तो अभी के लिए यही आप मान के चलिए कि हेड ऑपरेटर का जो है रिजल्ट नहीं आने वाला है, आ सकता है तभी जब हम लोग कल चल के भर्ती बोर्ड पे दबाव बनाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में कम से कम हज़ार लोग वहाँ पे पहुँचेंगे, डीजीपी की उससे बात करेंगे और उसके बाद उस उनके ऊपर दबाव बनाया जाएगा कि भैया ये जब स्टे नहीं है तो हमको स्टे दिखा दो, कहाँ स्टे है, भर्ती परिणाम पे स्टे लगा है, स्टे दिखा दो, या तो आप रिजल्ट जारी करिए साथ में, और जो आगे की प्रक्रिया है डीवीपीएसटी रनिंग है वो आप नियमावली और विज्ञापन के तहत आप उसको आगे पूरा करिए। फिर बाद में जो कोर्ट का निर्णय आएगा वो देखा जाएगा भाई। यूपीएसआई में इतने केस चल रहे थे, ठीक है।
तो भाई ये थी जो है चोरों द्वारा किया गया केस है, ये सारे केस पे केस किए जा रहे हैं चोरी के साथ, ठीक है। पीठ पीछे लड़ाई इनकी चल रही, पीछे से वार किया जा रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। हम लोग जितने भी डिप्लोमा वाले भाई हैं कल पहुँचिए इको गार्डन और कोशिश करते हैं कि डीजीपी से मुलाकात हो और उनसे जो है दबाव बनाया जाए, भर्ती बोर्ड हमारा भी रिजल्ट दे, हेड ऑपरेटर का भी रिजल्ट दे और आगे की प्रक्रिया नियमावली विज्ञापन के थ्रू आगे चलाए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट है आपको मिलती रहे। तो आज के सेशन में इतना ही, जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।